बीते आठ सालों में एक भारत स्रेश्ट भारत के मंत्र को मजबूत करने के लिए हमारी सरकार ने दिन रात काम किया जब मैं एक भारत, स्रेश्ट भारत की बात करता हूँ तो हमारा फोकस, कनेक्टिविटी पर भी होता है दूरियां मिटाने पर भी होता है दूरियां, चाहे दिलों की हो भाषा व्यहवार की हो या फिर संसाधनों की इनको दूर करना आज हमारी बहुत बड़ी प्रात्मिक्ता है जैसे हमारे दोगरों के बारे में लोग संगीत में कहते है मिठडी, मिठडी ये डौंगरेदी बोली मिठडी, ये डौंगरेदी बोली ते खंड मिठे लोग डोगे ऐसी ही मिठास, ऐसी ही संवेदंसिल सोच देश के लिए एकता की ताकद बनता है और दूरियां भी कम होती है भाई और भेनों, हमारी सरकार के प्रयाद से अब बनिहाल कांजीकुट टनल से जम्मू और स्रीनगर की दूरी दो गंटे कम हो गई उदंपूर, स्रीनगर, बारा मुला को लिंक करने वाला आकरशक आर्क ब्रीज भी जल्द देश को मिलने वाला है दिल्ली, अमरुत्सर, कट्रा, हाइवे भी दिल्ली से मावश्ण उदेवी के दरबार की दूरी को बहुत कम करने वाला है और वो दीन दुरा नहीं होगा जब कन्या कुमारी की देवी वैश्णो देवी से एक सडक से मिलने वाले हैं जम्मू कश्मीर हो, ले लदाख हो हर तरफ से एक कोशिश की जा रही है कि जम्मू कश्मीर के जादातर हिस्से बारा महिने देश से कनेक्टेड हो सरहदी गाओं के विकास के लिए भी हमारी सरकार प्रात्वीक्ता के आधार पर काम कर रही है हिंदुस्तान भर की सरहदों के आखरी गाओं के लिए वाइबरेंट विलेज योजना इस बार बजेट में मन्जूर कीए है उसका लाब हिंदुस्तान के सभी आखरी गाओं को जो सीमा पर सटे हुए है वो वाइबरेंट विलेज के तहट मिलेगा इसका अधिक फाइदा पंजाब को जम्मू कश्मीर को भी मिलने वारा है